कोई हमसे पूछे कि हम भागदौड़ क्यों कर रहे हैं, तो हम जवाब देंगे कि संपत्ति के लिए भागदौड़ कर रहे हैं। कोई पूछे कि उस संपत्ति से क्या करना है, तो हम कहेंगे कि हमें हमारा स्टेटस और समृद्धि बढ़ानी है। आगे ये सवाल कि स्टेटस और समृद्धि क्यों बढ़ानी है, तो हम कहेंगे कि स्टेटस और समृद्धि से सुख मिलता है। कोई हमें आगे पूछे कि हमें सुख क्यों चाहिए, तो हम कहेंगे कि सुख से शांति और समाधि मिलती है। जी हाँ, समाधि। उर्दू भाषा के अंदर दो शब्द बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध है। पहला शब्द है रहना और दूसरा शब्द है चलना। इन दो शब्दों का अर्थ और उसके पीछे रही हुई एक छोटी सी कथा हम देखेंगे। उर्दू में रहना शब्द का अर्थ होता है शकरकंद यानी स्वीट पोटैटो, और चलना का अर्थ होता है वो बास्केट कि जिसको लटकाया जाता है ताकि कोई भी पशु आदि आकर उन शकरकंदों को खा न ले। अगर आपने श्री कृष्ण की कथाएं सुनी होगी तो आपको पता होगा कि श्री कृष्ण से दही को बचाने के लिए गोपियां दही को ऊपर लटका कर रखती थी। उस दही को मटके आदि में ऊपर रखने का जो साधन है उसी का अर्थ है चलना। एक बार ईरान के बादशाह, जो अपनी संपत्ति के लिए बहुत प्रसिद्ध थे, समृद्धि के लिए भी बहुत प्रसिद्ध थे, वे ऐसे ही बैठे थे। उन्हें इच्छा हुई कि मुझे शकरकंद खाना है, इसीलिए उन्होंने पूछा, रहना है? उनकी प्रिय पत्नियों ने जवाब दिया, चलना है, रहना नहीं। जैसे ही उन्होंने यह शब्द सुने, उनके सिर में एक जोर का झटका लगा। चलना है, रहना नहीं। हम सभी को एक सत्य हकीकत जाननी होगी, जिस हकीकत को उस ईरान के बादशाह ने जानी थी। हम सभी को चलना है, रहना नहीं। जी हाँ, मौत, मृत्यु। मृत्यु एक ऐसी हकीकत है कि जो पूरा विश्व अपना कर ही चलता है। मौत कब, किस तरह, किस जगह पर, किस प्रकार से, कैसे आएगी, वह हम में से किसी को नहीं पता। पर यदि हमने मौत के पहले मौत को ही मात दे दी तो मौत के वक्त हमें बहुत आनंद आएगा। मृत्यु जो सामान्य तौर पर दुखी करने वाला विषय है, वो महोत्सव बन जाएगा। इस दुनिया में दो प्रकार के लोग होते हैं, एक पुरुष और एक महापुरुष। पुरुष अपना जीवन जीते हैं और मर जाते हैं। महापुरुष अपना जीवन जीते हैं, जीवन जीतते हैं, साथ ही मौत को भी जीतते हैं। मौत को मात देकर अमर हो जाते हैं, इसीलिए उन्हें महापुरुष कहा जाता है। जैन शास्त्रों को, जैन ग्रंथों को आप खोलोगे तो उनमें से आपको संथारा का यानी अनशन का विधान मिलेगा। वह क्या था? मृत्यु के पूर्व भूमिका स्वरूप यानी नेट प्रैक्टिस स्वरूप वह एक प्रकार की प्रक्रिया थी। उस प्रक्रिया में शरीर को, मन को और अपनी सभी चेष्टाओं को उस तरह से तैयार किया जाता था कि वह मौत की सत्य हकीकत को स्वीकार सके। Jain Media हम सभी के सामने ऐसा ही कुछ एक अलग ही विषय लेकर आ रहा है, samadhi maran. आर्ट ऑफ लिविंग से भी ज्यादा महत्वपूर्ण है आर्ट ऑफ डाइंग।
जिस व्यक्ति ने मरना सीख लिया उस व्यक्ति को जीना भी आ गया। इसीलिए जो सत्य हकीकत है उसको बयान करने वाली not merciful but peaceful मरणम नाम की पुस्तिका को आधार रखकर हमारी मृत्यु से लड़ने की और उसको हराने की सीरीज अब शुरू होगी। कोरोना कोविड-19 जैसे कई रोग, कई महामारियां आज की दुनिया में तबाही मचा रही है और उस वक्त में जिस चीज़ से सब घबराते हैं वैसी मौत को मात देना हम सभी को सीखना होगा। और इसी विषय में एक छोटा सा प्रयास Jain Media की तरफ से हो रहा है। इसके अंदर मन को भावित कर दे ऐसे अति सुंदर शांत संगीत का सहारा लेकर उसी के साथ संवेदना यानी स्पीच दी जाएगी। साथ ही उसमें यह बताया जाएगा कि परलोक को यानी आने वाले भव को सुधारने के लिए एक व्यक्ति के जीवन में कैसी भावनाएं होती है, हो सकती है या होनी चाहिए। जिस चीज़ से हर एक व्यक्ति डरता है उस चीज़ को हम किस तरह से उसे साथ लेकर उसको सत्य हकीकत मानकर उस चीज़ को पार करें वो समझेंगे। सरल भाषा में अगर समझे तो इस सीरीज़ के द्वारा हमें यह पता चलेगा कि मृत्यु के वक्त हमें किस तरह की समाधि में रहना चाहिए, क्या कुछ सोचना चाहिए, क्या कुछ भाव भाने चाहिए। गानों का, स्तवनों का, सज्झायों का सहारा लेकर हमने इस पुस्तिका में जो विवेचन दिया गया है उसे आपके सामने कुछ परिष्कार के साथ सरल भाषा में लाएंगे। इसीलिए इस पुस्तिका के अनुसार हमारी संवेदना स्पीच आदि रहेगी। यह पुस्तक एक महात्मा ने लिखी है, इसीलिए उपदेशात्मक भाषा आएगी। उपदेश महात्मा दे तो ही अच्छा लगता है, लेकिन हम सब तक यह विषय पहुंचे इसीलिए हम सिर्फ एक जरिया बनकर या डाकिया बनकर इस विषय पर चर्चा करेंगे। भाषा थोड़ी सी उपदेशात्मक होगी, इसीलिए हम पहले से ही उस चीज़ की क्षमा प्रार्थते हैं, क्षमा मांगते हैं। इस सीरीज़ के जो अति सुंदर गाने हैं वो आपको YouTube पर Jain Media चैनल पर samadhi maran के प्लेलिस्ट में मिलेंगे।
दोस्तों, इस विषय पर आप अपनी भावना कमेंट द्वारा व्यक्त कर सकते हैं। आप इस वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं। Jain Media पर ऐसे वीडियोस आते रहेंगे। देखने के लिए आपको Jain media YouTube channel subscribe कर नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन प्रेस करना होगा। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं।
परमात्मा की आज्ञा विरुद्ध कुछ भी कहा हो तो मिच्छामि दुक्कड़म। जय Jain Shasan, जय महावीर।